दोस्तों नमस्कार, Tech World Rahee channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों कहते हैं इंटरनेट बहुत विशाल है और इंटरनेट पर ढूंढते ढूंढते मुझे कुछ ऐसा चीज़ मिल गया जिसको आपको भी सुनना चाहिए। ये एक डिजिटल लाइब्रेरी है आर्चिव करके, ठीक है। ये वेबसाइट का नाम है, आप देख सकते हैं आर्चिव डॉट ओ आर जी। ये डिजिटल लाइब्रेरी है जहाँ पे फ्री में आप बहुत सी किताबें और सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप ऑडियो लाइब्रेरी में जाएंगे तो मुझे एक महात्मा गांधी का वो दिया हुआ भाषण याद आया जब हिंदी इंडिया और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था और जो कुछ लोग यहाँ पर रह गए थे सभी धर्म के लोग, तो वो आपको ज़रूर सुनना चाहिए। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि महात्मा गांधी के मुझे शब्द सुनने को मिलेंगे, ठीक है। तो लेकिन आप अगर सुनेंगे तो आपको भी ज़रूर वो गौरव फील होगा कि हमारे नेता लोग पहले कैसे हुआ करते थे। यहाँ पे आप जो है महात्मा गांधी या गांधी जो भी लिख के सर्च करना हो आप सर्च कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको जो है सारे रिजल्ट उसके रिलेटेड आपको मिल जाएंगे। ये सर्च हो रहा है, ये आपके कंप्यूटर इंटरनेट स्पीड पर ये डिपेंड करेगा। आप थोड़ा समय लग सकता है लेकिन आपका ये आ गया। आपका search engine encounter an error please made be related. यहाँ पे आप इसको लिख के सर्च कर लीजिए इस प्रकार से, तो ये सर्च करके आपको दिखाएगा। तो ये सर्च हो रहा है, आप देख पा रहे हैं सारा चीज़ आ गया है सर्च होके। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है कि महात्मा गांधी, इसमें आप एक्सप्लोर करेंगे और थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको महात्मा गांधी का वो स्पीच आपको मिल जाएगा जो उन्होंने बंटवारे के बाद दिया था। ये रहा पोस्ट प्रेयर स्पीच 1948, 13 जनवरी 1948 को ये उन्होंने स्पीच दिया था, जो कि आपको ज़रूर सुनना चाहिए अगर आप इंडिया से प्यार करते हैं या सभी धर्मों से लगाव रखते हैं तो ये एक बार आप ज़रूर सुनिएगा कि महात्मा गांधी कितने प्यार से सबको समझा रहे हैं और उनका उद्देश्य क्या था इसके पीछे। तो दोस्तों आप सुन लीजिएगा और उसके बाद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये स्पीच आपको कैसे लगी या महात्मा गांधी के बारे में आपका क्या ओपिनियन है, ये ज़रूर बताइएगा। क्योंकि ये मैं इसको स्पीच को सुनने के बाद मेरा मन जो है बहुत शांत हो गया है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।